कोविड 19 वैश्विक महामारी की दूसरी लहर में देश भर में हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। ऐसे में एक और जहां अपने ही अपनों का साथ छोड़ रहे हैं तो वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इंसानियत को जिंदा रख रहे हैं। ऐसा ही एक मामला नागौर जिले के कुचामन सिटी में सामने आया है। यहां निकटवर्ती गांव रूपपुरा में एक सेवानिवृत्त शिक्षक की मौत हो गई थी। शिक्षक के पुत्र और पुत्रवधू भी कोरोना पॉजिटिव है। ऐसे में शव के अंतिम संस्कार के लिए समस्या खड़ी हो गई, क्योंकि अंतिम संस्कार के लिए रिश्तेदार और गांव वालों ने कोरोना से डर के मारे हाथ खड़े करते हुए मना कर दिया। तब स्थानीय उपखंड अधिकारी बाबूलाल जाट अपने सहयोगियों तहसीलदार कुलदीप कुमार, विकास अधिकारी शैलेंद्र सिंह और थाना प्रभारी रामवीर सिंह जाखड़ के साथ आगे आए और अधिकारियों ने इंसानियत की मिसाल लेश करते हुए शव के अंतिम संस्कार की पूरी प्रक्रिया को अंजाम दिया। जानकारी के मुताबिक जब प्रशासनिक अधिकारियों को सेवानिवृत्त शिक्षक इंद्र सिंह के कोरोना संक्रमण से मौत होने और उसके बाद अंतिम संस्कार के लिए किसी के आगे नहीं आने की सूचना मिली तो एसडीएम बाबूलाल जाट और उनके सहयोगी अधिकारियों ने मिलकर अंतिम संस्कार करने का फैसला किया। सभी अधिकारी कुचामन नगर पालिका के मोक्षवाहन को लेकर रूपपुरा गांव में मृतक इंद्र सिंह के घर पहुंचे। गाइडलाइन के मुताबिक एसडीएम बाबूलाल, तहसीलदार कुलदीप कुमार, बीडीओ शैलेंद्र सिंह और थाना प्रभारी रामवीर सिंह जाखड़ ने पीपीई किट पहने और घर से स्ट्रेचर के जरिए शव को गाड़ी तक लाया गया। इसके बाद वे मोक्ष वाहन में शव को लेकर गांव के मोक्षधाम पहुंचे, जहां सरकारी गाइडलाइन के साथ हिंदू धर्म के रीति रिवाजों के मुताबिक शव का अंतिम संस्कार किया गया। आपको बता दें कि दुनिया भर के लोग मानते हैं कि धन दौलत चाहे किसी देश के पास जो भी हो, लेकिन रिश्तों की तासीर समझने और उसे निभाने में भारतीयों का कोई जोड़ नहीं। वैश्विक महामारी के इस दौर में कोरोना वायरस का खौफ इतना ज्यादा है कि पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों के धागे कमजोर होते हुए दिख रहे हैं। यही नजारा आज रूपपुरा में देखा गया, जब इंद्र सिंह के शव का अंतिम संस्कार करने के लिए ना तो परिवार और ना ही गांव से कोई आगे आया। रूपपुरा के सेवानिवृत्त शिक्षक इंद्र सिंह, उनके पुत्र अभिमन्यु सिंह और पुत्रवधू Aarti Shekhawat corona report positive आई थी। इसके बाद से ही तीनों होम आइसोलेशन में थे। बीती रात इंद्र सिंह की मौत हो गई। शव के अंतिम संस्कार के लिए उनके पुत्र अभिमन्यु सिंह ने परिवार के लोगों और गांव वालों से गुजारिश की, लेकिन किसी ने भी उनकी बात को अहमियत नहीं दी और पीछे हट गए। अब अभिमन्यु सिंह के सामने पिता के शव का अंतिम संस्कार कैसे हो, यह परेशानी आ गई। आखिरकार उन्होंने एसडीएम बाबूलाल जाट से संपर्क साधा। एसडीएम जाट ने जब पूरा मामला सुना तो उन्होंने अपने सहयोगी अधिकारियों से इस बारे में चर्चा की और सबने मिलकर शव के अंतिम संस्कार साथ मिलकर गाइडलाइन के मुताबिक करने पर सहमति जताई। इसके बाद चारों अधिकारी रूपपुरा गांव पहुंचे और सबने मिलकर शव का अंतिम संस्कार किया। अंतिम संस्कार करने के बाद एसडीएम बाबूलाल जाट गांव के लोगों से मिले और उन्हें मानवता की दुहाई देते हुए भविष्य में इस तरह का कार्य नहीं करने के लिए निर्देशित किया। उन्होंने कहा कि कोरोना से बचाव जरूरी है, लेकिन जब किसी की मौत हो जाए तो धार्मिक रीति रिवाजों से उसका अंतिम संस्कार करना भी जरूरी होता है।
सरकार के दिशानिर्देशों के मुताबिक गाइडलाइन के अनुसार पीपीई किट पहनकर अंतिम संस्कार की प्रक्रिया को अंजाम दिया जा सकता है, इसमें डरने की जरूरत नहीं है। एसडीएम बाबूलाल जाट, विकास अधिकारी शैलेंद्र सिंह, तहसीलदार कुलदीप कुमार और थाना प्रभारी रामवीर जाखड़ ने रूपपुरा के सेवानिवृत्त शिक्षक इंद्र सिंह के शव का जिस तरह से सरकारी गाइडलाइन के मुताबिक पीपीई किट पहनकर अंतिम संस्कार किया, इसके बाद आसपास ही नहीं बल्कि पूरे नागौर जिले में अधिकारियों की सराहना की जा रही है कि उन्होंने सिर्फ अपने राजकीय फर्ज को ही अंजाम दिया बल्कि इंसानियत की मिसाल भी पेश की है और सबके लिए प्रेरणा भी बने हैं।